आपके बाद जाना आप कहां से फरुकावाद से जी मेरा इन लोगों से आजकल हुड लगी हुजाईगी सब नेता अपने आपको हिंदू सावित करना जाते हैं मुझे आज तक यही नहीं पता चल रही है कि हिंदू है कौन है अब यह सवाल बड़ा जबरदस्त है कि हिंदू को होते कौन हैं जी और कोई कईते हैं मैं शिव जी यहीं की अफ्तार हूं मैं तो यह कन्फ्यूज हूं लोग भी चन्फ्यूज है कि असली हिंदू कौन है बड़ा चक्कर बड़ा हुआ है रोज डीवेट में भी सवाल उठते है क्या है कोन हिंदू मेरी आज तक मैं परुपाबात के हैं। बोल रही हैं, आरियां, खारियां तो कुछ तोड़ा सा शक दे रही है। इतनी देर में तो मैं पकड़ लेता हूं आदमी को। अब बढ़ या अब जगे नहीं होगी। थोड़ा सा आपको ख़ड़े रहने वोड़ा, आपकी जगे में। आपको या आपने चार वर बोल दिया, आरिया, खारियां, आब बाट कहीं है। क्योंको यह जो खारियां, प्यर्यां, ये कोई थोड़ा सा मुझे संदेहर देता है, लाकि कोई भी बात कोई बात नहीं कोई दोस्तान कोई भी मुखंळ रिये वो सब हिंदु है एक अदल पर संक्य को पिर भी हिंदुस्तान में। खत्रे में कैसे हो सकता है तो किस ने कैई वाले हमंदु कुसी ने कहीं तक तो किसी ने नहीं कहीं किसी नहीं गई हम तो नहीं है खत्रे में हम तो नहीं है खत्रे में अब नहीं है इसका जवाब मेरे पास है जो हिंदू-मुस्लिम के जो चक्कर है मैं उस पे एक बात आपको बता देना चाहता हूँ हवेली जोपडी सबका मुकदर फूट जायेगा अगर ये साथ हिंदू-मुस्लिमों का चूट जायेगा अगर ये साथ हिंदू-मुस्लिमों का चूट जायेगा दूआ किजिये के हम में प्यार के रिस्ते रहें कायम ये र बात है आज तो डिबेट बहुत दूसरे रंग में आ गई पुझे लगी नहीं रहा कि चुनाव का महोल है पक्का बताओ किदर से आ रही है कि दर से आ रिया कि भरेली कर तो टच है इतना तो मैं जान रहे हैं लेकिन है कहां का यह भी पता करना है थोड़ी देर में पता चल जागा मुझे मेरा यही काम है कैसे हैं जनाब कहा है मम्मी फापा उधर खड़ें कहां से आना रहा है कहां से रहने मैं जल्दी आ रहा हूँ को मैं जहां मखाना जहां कहां मैतिल परदीश मैतिल मैं तो यहां पर गौतम नारी स्राप बस उपल देधर धीर चरण रज बस चाहती किरपा करो हुर अगवीर यह बहुत अच्छी बात है बहुत बहुत स्वागत है आपका भी सबका बहुत स्वागत है हाजी आप लोग कहां से हैं हम दिल्ली से हैं हम डॉक्यमेंटरी शूट करने आयते हैं हापर फिर उसके बाद हम यहां पर आ गए क्योंकि में को जॉनलिजम करना है तो थोड़ा में को मिल जाएगा आपसे थोड़ी इंस्पिरेशन मिल जाएगी बहुत अच्छी बात है किसी को कहीं से किसी रूप में इ आना पड़ेगा हम ममी का यह तो यह ममी का इचिक करें की और हूश चुटी मब जाएंगी इस चुटी मिल जाएगी तो बहुत अच्छी वाद है ममी का फोन आये तो जरूर चले जाए गा मैं आ रहा है जिए आप कहां से आई है आगे आई है इस बिली से मंदिर गहे थे बहुत अच्छी बाद है बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू सो मच मैं मैं जो हमारे साथ मौजूद मैंने उनका तारूफ करा दिया बाचीत का सिसला ये है कि केजी वाल जी ने कहा कि वादे दी गारंटी दी उन्होंने कहा कि दस गारंटी हैं आम आधी पार्टी न दी है उसमें से मिसाल के तौर पर उन्होंने एक गारंटी जैसे मैं बता देता है उन्होंने कहा कि दिल्ली को हम सुन्दर बनाएंगे बहुत अची बात है दिल्ली को हम सुन्दर बनाएंगे ये बात उन्होंने कही समित पातराजी ने कहा जो वारंट पर है उन्हें आप कहे वो लोग कैसे गारंटी ले रहे हैं वो कैसे गारंटी ले रहे हैं डिबेट का शुरुबात कर रहा हूं मैंन सब से पहले आमाधी पाटी आज वही आज के चुनाओं का आगास करेंगे जी, मैं चुनाओं के मलब है डिवेट का 17 साल से भाजपा की सरकार है नगर निगम में दिल्ली के अंदर साफ सफाई का, कच्रा परबंदन का, प्राइमरी स्कूल का, प्राइमरी हेल्स सेंटर्स की जिम्मेदारी इनकी है आज दिल्ली के अंदर में आप कहीं से घुसो आपको कूडे का पहार दिखेगा, आपको कच्रा दिखेगा, गंदगी दिखेगी और सबसे बड़ी बात ब्रस्टा चार का ऐसा पहार इन्होंने खड़ा कर दिया है कि नगर निगम के अंदर नगर निगम यानि कि जो थर्ड लेयर की सरकार होती है जो जनता के सबसे नजदीक होती है दे टूटे लाइफ में सबसे जदा काम नगर निगम से पढ़ता है चाहे जलम प्रमान पत्र से लेकर मिर्द्व प्रमान पत्र तक के पैसे खाते है कभी भी किसी भी करमचारी को समय पर पैसा नहीं मिलता है और कूडे का पहार कूडा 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 प्रतीज जी हमारे पिता जी एक बात कहते थे कि बेटा जिस सहर के अंदर लालची लोग बसते हूं उस सहर में ठग भूखे नहीं मरते पहले अपने गुरु अन्ना का गन्ना चुसा उसके बाद में खास खास करके जनता से बोट लिया आज पूरी दिल्ली खास लिये और देखो दिल्ली का दुर भगे एक पत्थर से दो बार ठोकर खाली और अब यह दस गारंटी भाई आप एक गारंटी देदा पूरी तो करकर दिखाओ मैं कहरा हूं यह गारंटी तो एक तो पूरी करके दिखाओ यह अन्ना गन्नला पोज़ गे कूड़ा पे नहीं बोलेंगे आज कोई गरीब आदमी मकान बनाता है 25 गज का इड़ा गिरता है बाद में लिगम आता है तहले आज जी जनाब आया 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 का हाँ जी का द्यार है डाया बैंक पेंसरा अला बाद बैंक पेशनर्स रेटायर आड़ारी एस्वेशन स्वालों की थी पेंसने क्या बात हुए बात यह थी जब लगे थे तब तो पैंसन का जो चल रहा था पता ही नहीं था तारी चारिटार हूए तो पता लग रहा यह कित्ती है कित्ती नहीं का था तो पता हो गया अटल जी ने कर दिया था फाइनल 2004 में कि आप आगे जपेंसन नहीं नहीं है अगर बड़ा बवाल बचा हुआ है लेकिन उसके बाद जो रिटायर भी होगे अगर डिवेट नहीं हो निकोंगों अपडेशन नहीं है वह बचारे जिसमें आज आप लोग ने गॉन्फरेंज करी जाल जाल जाल